एक साल में 18 डॉक्टरों ने दिया इस्तीफा। भर्ती नहीं, ओपीडी और इमरजेंसी सेवाएं प्रभावित। जिला अस्पताल और चरक भवन में NHM डॉक्टरों की कमी से संघर्ष।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
जिला अस्पताल और चरक भवन में लगातार NHM डॉक्टर अपने पदों को छोड़ रहे हैं, जिससे स्थानीय चिकित्सकों की कमी की समस्या बढ़ गई है। वर्तमान में जिला अस्पताल में केवल 13 डॉक्टर कार्यरत हैं, जबकि कुल 31 NHM डॉक्टरों की आवश्यकता है। उज्जैन जिला अस्पताल संभाग का सबसे बड़ा अस्पताल है और यहाँ प्रतिदिन उज्जैन के निवासियों के साथ साथ आसपास के जिलों के मरीज भी इलाज करवाने आते हैं। इसके परिणाम स्वरूप अस्पताल में ओपीडी के समय हमेशा कतारें लगी रहती हैं और आवश्यकता होने पर ऑपरेशन और अस्पताल में दिन रात मरीजों के आगमन की स्थिति होती है। अस्पताल में स्टाफ की कमी को लेकर हमेशा से ये शिकायतें रही हैं। ओपीडी, आईसीयू, इमरजेंसी में मरीजों की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है और फिलहाल में स्थायी स्टाफ में डॉक्टरों की कमी के कारण आराम से नौकरियां खाली हैं। इसके कारण इमरजेंसी ड्यूटी, ओपीडी, आईसीयू और एनआईसीयू में डॉक्टरों की कमी होती है और यहाँ मरीजों की परेशानी उठानी पड़ती है। इस मुश्किल स्थिति के चलते अस्पताल प्रशासन ने यह समझा है कि इस अवसर को देखते हुए डॉक्टरों की नियुक्ति की आवश्यकता है और वे इस कठिन समय में आराम से ज़रूरी सेवाओं को प्रदान कर सकें। अस्पताल प्रशासन ने इस समस्या को हल करने के लिए कई बार आवेदन दिया है, लेकिन अभी तक उचित प्रतिक्रिया नहीं मिली है। डॉक्टरों की नियुक्ति के लिए अभी तक कोई संवैधानिक कदम नहीं उठाया गया है, जिसके कारण अस्पताल में चिकित्सकों की कमी बरकरार रह रही है। अस्पताल प्रशासन ने डॉक्टरों की कमी को दूर करने के लिए कई आवेदन भेजे हैं, लेकिन अभी तक कोई संवैधानिक प्रतिक्रिया नहीं मिली है। इस परिस्थिति के कारण अस्पताल प्रशासन जरूरी सेवाओं की प्राप्ति के लिए डॉक्टरों की नियुक्ति करवाने के लिए प्रयासरत है और यह सुनिश्चित करने के लिए कि मरीजों की आवश्यक इलाज समय पर मिले। इस मुश्किल स्थिति को समझते हुए अस्पताल प्रशासन डॉक्टरों की नियुक्ति के लिए उचित कदम उठाने का प्रयास कर रहा है, ताकि मरीजों को आराम से चिकित्सा सेवाएं मिल सकें। स्थानीय डॉक्टरों की कमी और अस्पताल में डॉक्टरों की संख्या में कमी के कारण मरीजों की इमरजेंसी सेवाओं के लिए लंबी कतारों में खड़ा रहना पड़ता है और इससे उन्हें बड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। यह समस्या जल्दी से हल होने की आवश्यकता है ताकि मरीजों को अच्छे चिकित्सा सेवाएं मिल सकें और उनका स्वास्थ्य बेहतर हो सके।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।